Hello friends, Zaika India Ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे एक यूनिक इंस्टेंट Breakfast की रेसिपी। जी हाँ, आज हम आपके साथ शेयर करेंगे दो मिनट में बनने वाली मैगी की एक अनोखी रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं। आसान फूड रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो मैगी बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बर्तन में ऐड कर देंगे एक कप भरकर पानी और हाई फ्लेम पर इस पानी को हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। ये देखिए, हमारा जो पानी है वो अच्छे से गर्म हो चुका है। इस स्टेज पर हम गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इसमें ऐड करेंगे मैगी। देखिए, हमने यहाँ पर मैगी का जो बारह रुपये वाला पैकेट आता है उस एक पैकेट का इस्तेमाल किया है। इसी के साथ हम इसमें ऐड कर देंगे मैगी का जो मसाला है वो। चम्मच की मदद से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दो मिनट के लिए हम इसे मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। हमने मैगी को दो मिनट तक अच्छे से पका लिया है। हमने मैगी को एक बोल में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब मैगी वाले इस बोल में ही हम कुछ इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे, जैसे कि एक टेबलस्पून बारीक कटे हुए टमाटर, एक टेबलस्पून बारीक कटी हुई प्याज, एक टेबलस्पून बारीक कटी हुई शिमला मिर्च, हाफ टेबलस्पून बारीक कटा हुआ हरा धनिया और हाफ टेबलस्पून छोटी हरी मिर्च जिसको हमने बारीक कट कर लिया है। इसी के साथ हमने यहाँ पर तवे को गर्म करने के लिए रख दिया है। जब तक हमारा तवा गर्म होता है हम मैगी में सारे इंग्रेडिएंट्स और मसाले ऐड कर देंगे। तो हमने अब इसमें ऐड कर देना है एक चौथाई टीस्पून जितना नमक। इसी के साथ हम इसमें ऐड कर देंगे एक चौथाई टीस्पून काली मिर्च पाउडर और ऐड करेंगे एक चौथाई टीस्पून चिली फ्लेक्स। देखिए, अगर आप ज़्यादा स्पाइसी खाना पसंद करते हो तो ही चिली फ्लेक्स ऐड कीजिएगा, वरना इसे स्किप कर सकते हैं। मैगी वाले बोल में सारे मसाले और इंग्रेडिएंट्स ऐड करने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे हमारा मेन इंग्रेडिएंट, यानी कि हमने इसमें दो अंडों को तोड़कर ऐड कर लेना है। तो हम इसमें दो अंडे तोड़कर ऐड कर देंगे। ये देखिए, अब हम इनको अच्छे से फेंट लेंगे। तो हमने मैगी के साथ अंडे और सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसी के साथ हमारा जो तवा है वो भी अच्छे से गर्म हो चुका है। देखिए, हमने तवे पर दो टेबलस्पून जितना तेल ऐड कर दिया है। अब तेल को हमने पूरे तवे पर अच्छे से स्प्रेड कर देना है। गैस की फ्लेम को अब हम लो कर देंगे और हमारा बनाया हुआ अंडे और मैगी का घोल हम इस पर ऐड करेंगे। क्योंकि हम यहाँ पर मीडियम साइज़ के ऑमलेट बनाएंगे, इसलिए हम तवे पर एक साथ दो ऑमलेट तैयार करेंगे। अगर आप बड़ी साइज़ का बनाना चाहते हो तो एक बार में एक बड़ा ऑमलेट भी तैयार कर सकते हो।
घोल को ऐड करने के बाद हम चम्मच की मदद से हल्के हाथों से इसे थोड़ा स्प्रेड कर लेंगे। दो मिनट के बाद इनकी साइड्स को चेंज कर देंगे। देखिए, तवे को अच्छी तरह गर्म करने के बाद हम दोनों तरफ से इनको दो मिनट के लिए लो फ्लेम पर अच्छे से सेक लेंगे। यानी कि टोटल हम इनको चार मिनट के लिए सेकेंगे और फिर निकाल लेंगे। तो इस तरह से हमने दो ऑमलेट बना लिए हैं, लेकिन अभी भी हमारा जो घोल है वो बचा हुआ है और बाकी का जो बचा हुआ घोल है उसे भी इसी तरह से ऐड कर देंगे और लो फ्लेम पर दोनों तरफ से अच्छे से सेक लेंगे। क्योंकि हमने यहाँ पर दो अंडे और एक मैगी का इस्तेमाल किया है तो इतने घोल में इस साइज़ के हम पाँच ऑमलेट बनाकर तैयार कर लेंगे और फिर इनको डिश आउट कर लेंगे। देखा आपने, दो मिनट में बनने वाली मैगी से हमने Breakfast की एक नई और यूनिक रेसिपी झटपट तैयार कर ली। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।